हम कहते हैं कि हम किसान हैं, लेकिन किसान होने के नाते हमें एक बार ये देखना होगा कि हम किस लेवल पे किसान हैं। अगर हमें दूध खरीदना है, दूध पीना है, तो हम उसके लिए दूध बाजार से खरीद के लाते हैं। हमें सब्जी खानी है, वो सब्जी हम बाजार से खरीद के लाते हैं। यहाँ तक कि एक हरी मिर्च भी हम बाजार से खरीदने जा रहे हैं। कहाँ तो किसान देश के लोगों का पेट भरता था, किसान अन्नदाता था, और आज किसान खुद जो है वो बाजार से सब्जियां खरीद के लाता है। थोड़ा सा हमें इस बात को समझना पड़ेगा कि अपनी कर्म प्रधान संस्कृति को समझिए। बिना कर्म के जीवन जो है वो दोष से भर जाता है, बिना कर्म के जीवन दूषित हो जाता है, बीमार हो जाता है, शारीरिक रूप से भी और मानसिक रूप से भी। किसानों को अब कमर कसनी होगी, युवाओं को विशेष रूप से जो किसान परिवार से हैं।
जय हिंद किसान भाइयों, एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके खुद के चैनल Kissan Junction पर। मेरा नाम रोहित मुंजाल है। आज मैं मिलवाने आया हूं आपको एक ऐसे युवा किसान के साथ जो पिछले कई वर्षों से पतंजलि में जो एक वर्ल्ड फेमस फार्मेसी कंपनी है जिसे बाबा रामदेव रन कर रहे हैं, वहां पर as a doctor, as a professor जो जॉब कर रहे हैं, उसके साथ साथ अपनी खेती को भी संभाल रहे हैं। और बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग मुद्दा है। मैं चाहूंगा जो युवा किसान वीडियो को देख रहे हैं पूरा वीडियो जरूर देखें और इस वीडियो को जितना शेयर हो सके उतना शेयर करें। आइए मैं आपको सीधा लेकर चलता हूं हमारे किसान भाई के पास, डॉक्टर संजय सिंह, जो कि थाना भवन जिला शामली उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं। आइए, नमस्कार डॉक्टर साहब।
नमस्कार जी।
डॉक्टर साहब आपका बहुत स्वागत करता हूं। और डॉक्टर साहब के विचार सुन के बहुत ही अच्छा मुझे लगा। फेसबुक पे सर को हम कई बार देखते थे, मैं चाह रहा था सर से एक बार मुलाकात हो, जो पतंजलि में पिछले काफी समय से एज ए प्रोफेसर जो है जॉब कर रहे हैं, ड्यूटी दे रहे हैं, और इसके साथ साथ डॉक्टर साहब अब खेती भी कर रहे हैं। सर ये क्या गैप है आज के युवा किसान के और खेती के बीच में, ये छत्तीस का आंकड़ा क्यों आ रहा है, इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
जी बहुत बहुत धन्यवाद। पहले तो मैं Kissan Junction का धन्यवाद करना चाहूँगा कि मुझे लोगों से बात करने का आपने एक प्लेटफॉर्म दिया। और जो सवाल आपने पूछा वो एक बहुत ही ज्वलंत प्रश्न है आज के समय में, और वो प्रश्न ये है कि जो हमारी मूल संस्कृति है, भारत की संस्कृति, कृषि संस्कृति, उससे कहीं ना कहीं आज का युवा अलग होता जा रहा है, कटता जा रहा है। उसका कारण ये है कि जो विदेशी प्रभाव है, पाश्चात्य प्रभाव है, उसमें आकर भारत के किसान ने, भारत के युवा ने कर्म से मुंह मोड़ लिया है, मेहनत करने से मुंह मोड़ लिया है। अगर हम वैदिक संस्कृति की बात करें तो वैदिक संस्कृति का आधार था कुर्वन्नेव हि कर्माणि जिजीविषेच्छतम समाहा एवं त्वयि नान्यथे तो अस्ति न कर्म लिप्यते नरे, के हे मनुष्य तुम कर्म करते हुए सौ वर्षों तक जीने की इच्छा करना।
नाकारा होकर, कर्महीन होकर एक क्षण के लिए भी मत बैठना। और ये कर्म आधारित हमारी संस्कृति ही हमारे देश की उन्नति का, हमारे देश की तरक्की का सबसे बड़ा कारण था। हमारे देश की तरक्की का आधार यही कर्म की संस्कृति थी। लेकिन आज हम देख रहे हैं कि जो हमारा स्वास्थ्य लगातार खराब होता जा रहा है, जो लाइफ स्टाइल डिसऑर्डर्स लगातार बढ़ते जा रहे हैं, उनका एक बड़ा कारण यही है कि लोगों ने मेहनत करना बंद कर दिया है। आप देखेंगे कि घर में महिलाएं जो घर में कोई फिजिकल एक्टिविटी नहीं करती तो वो ज़्यादा बीमार होती जा रही हैं। जो पहले खेत में काम आदमी करते थे वहाँ मशीनें ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल हो रही हैं। हम खेत में अगर जाते भी हैं, युवा किसान अगर खेत में जाता भी है तो वो मोटरसाइकिल पर जाता है या ज़्यादा से ज़्यादा मशीनों का प्रयोग करना चाहता है। पशुपालन हमने बंद कर दिया है क्योंकि पशुपालन करने में मेहनत लगती है। तो कहीं ना कहीं पाश्चात्य प्रभाव में आकर एक इस तरह की मानसिकता हमारी बन गई है कि हम कर्म से जी चुराते हैं और जो बचा हुआ टाइम है वो कहीं ना कहीं हम ऑनलाइन, सोशल मीडिया पर, टीवी में, मोबाइल में, कंप्यूटर में, गेम्स खेलने में, व्यसनों में, इन सारी चीज़ों में अपना सारा टाइम हम वेस्ट कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं वो एक देश के लिए एक बहुत बड़ी समस्या बनता जा रहा है। उसी क्रम में अगर आप देखें तो एक बड़ा गंभीर संकट देश के सामने नशे का भी है। तो जो युवा अगर मेहनत नहीं करेगा, काम नहीं करेगा, खेती नहीं करेगा, तो वो नशे की तरफ भी एक तरह से डाइवर्ट हो रहा है। और जो मल्टीनेशनल कंपनीज हैं वो किसानों को एक तरह से नौकरी देकर खेती से हटाना चाह रहे हैं और ये भी एक बड़ा षड्यंत्र है कि देश में से खेती को धीरे-धीरे ख़त्म किया जा रहा है।
बहुत ही बढ़िया सर ने जवाब दिया। सर एक छोटा सा सवाल मैं आपसे करना चाहूंगा, मैं किसान भाइयों नहीं चाहता वीडियो ज्यादा लंबा हो, सर के पास भी समय नहीं है, लेकिन मैं छोटा सा सवाल आपसे और लेना चाहूंगा सर, करना चाहूंगा कि 21वीं सदी के दौर में जो लाइफस्टाइल को हम बात करते हैं, आप बता रहे हैं कि इससे दूर हट जाएं, इसे छोड़ दें, तो सर आधुनिक दौर के साथ भी जीना है, आधुनिक युग में भी जीना है और जो साधन है, जो संसाधन है उसके साथ भी जुड़े रहना है। आप इस बीच में जो बहुत बड़ा गैप है, ये जनरेशन गैप कह लें या agriculture का गैप कह लें, इनको आप कैसे समझ पा रहे हैं इन चीज़ों को? क्योंकि मैं आपको देख रहा हूँ आप एक तरफ जॉब कर रहे हैं, पढ़े लिखे हैं, doctor हैं, उसके साथ साथ आप खेती भी कर रहे हैं। अभी आपके घर पे मैं गया तो पशु वगैरह भी रखे हुए हैं, पशुधन भी है और भी बहुत कुछ, मतलब मैंने आपके और उसके बीच में गैप देखा सर। तो आप उन किसानों को कहें, क्योंकि बार-बार जो खेती को छोड़ते जा रहे हैं, खेती को घाटे का सौदा बता रहे हैं, उनको क्या मैसेज कन्वे करना चाहेंगे सर?
देखिए, इसका सबसे बढ़िया उदाहरण है कि खेती के साथ पशुपालन उसका एक इंटीग्रेटेड पार्ट है, इनसेपरेबल पार्ट है कि खेत किसान को पशुपालन तो करना ही होगा। और पशुपालन में भी जो देसी ब्रीड की गाय है वो उसका दूध भी और उस गोमूत्र और गोबर भी वो पूरी तरह से उपयोगी है किसान के लिए। अगर पशुपालन करेंगे, विशेष रूप से हम देसी गाय के पालन की बात करते हैं, तो देसी गाय पालने से घर में जो दूध और घी और छाछ उसकी इस्तेमाल होगी वो निरोगी है, और उसका गोमूत्र और गोबर जो है वो खेत में खाद के लिए इस्तेमाल हो सकता है। एक बैलेंस बना के हमें चलना पड़ेगा। आज के टाइम में एक मैं एग्जांपल देना चाहूँगा कि दुनिया के बड़े-बड़े शहरों में लोग जो बहुत लग्जरियस लाइफ जीने के बाद भी वो वापस आ रहे हैं। आपने देखा सुना होगा कि बड़े शहरों में लोग फार्म हाउसेस बना रहे हैं, वो उनके पास बहुत पैसा है, शहर का, आधुनिकता का, भोग का पराकाष्ठा उन्होंने देख ली है, उसके बाद वो वापस प्रकृति की तरफ आ रहे हैं, वो नेचर की तरफ वापस आ रहे हैं। तो कहीं ना कहीं उस पराकाष्ठा तक जाने के बाद, भोग की पराकाष्ठा तक जाने के बाद, शहरीकरण की पराकाष्ठा तक जाने के बाद, आज दिल्ली की जो हालत हम देख रहे हैं, वहाँ लोग प्रदूषण से त्राही त्राही कर रहे हैं और उससे वापस आना चाह रहे हैं कि किसी तरह से हम natural लाइफ जिएं। तो इस बात को समझ के अगर युवा किसान कोई दस हज़ार पंद्रह हज़ार रुपए की नौकरी किसी फैक्ट्री में, किसी कंपनी में करने के बजाय अपने घर में जो थोड़ी बहुत दो एक एकड़, दो एकड़, चार एकड़ खेती है, उस खेती को अगर natural तरीके से करे, गो आधारित खेती करे, तो कहीं ना कहीं उसका जो प्रोडक्ट है वो रासायनिक प्रोडक्ट से ज़्यादा अच्छा बिक सकता है, उसकी मानसिकता भी अच्छी रहती है। और मैं तो ये कहूँगा, मैंने स्वास्थ्य के बारे में मैंने बहुत लंबे समय से काम किया कि आने वाले समय में बहुत सारे मानसिक रोगों का इलाज भी खेती के द्वारा होगा। अभी आने वाला समय रिसर्च का है कि देश और दुनिया में इतना मानसिक रोग बढ़ता जा रहा है कि लोग सब कुछ होने के बावजूद भी मेंटली फिट नहीं है, वो डिप्रेस है, वो टेंशन में है, वो सिजोफ्रेनिया में है, वो इंसोम्निया में है, उसके बावजूद भी वो खुश नहीं है। तो उनको वाप ठीक करने के लिए वापस नेचर के करीब लाना होगा और उसके लिए हमें देसी गाय या गौ माता की सेवा, धरती माता की सेवा, प्रकृति माता की सेवा, इसकी तरफ आना ही होगा। अन्यथा सब कुछ होते हुए भी हम अंदर से खोखले होते जा रहे हैं। लगातार देश में cancer, heart attack, diabetes, kidney जैसी समस्याएं बढ़ती चली जा रही हैं। तो ये एक हमारी आज की युवा पीढ़ी के लिए बहुत बड़ी जिम्मेदारी है कि हम वापस अपनी खेती को बचाएं, वापस अपनी धरती को बचाएं।
तो किसान भाइयों, ये थे हमारे साथ हमारे किसान भाई डॉक्टर संजय सिंह, और सर का मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा। मैं चाहूँगा अगर अभी तक हमारी ऐप Kissan Junction के साथ नहीं जुड़े तो ऐप के साथ जुड़े, हमारी वेबसाइट www.kissanjunction.in के साथ भी जुड़ सकते हैं। हमारी ऐप आपको गूगल प्ले स्टोर पर मिल जाएगी। इसके अलावा मैं चाहूँगा किसान भाइयों, अगर अभी तक नए चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, जिंदाबाद जिंदगी और आयुर्वेदा गुरु के नाम से आपको मिल जाएगा। आप हमारे नए चैनल पर जरूर आए, देखें। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।